ताजा अप्डेट्स की सब्सक्राइब करें भारत न्यूज 21 यूटूब चैनल को साथी बेल आइकन को दबाए करोना वायरेस के चलते चारो धाम यात्रा में आ सकती है रुकावट अचारे शिपर्जाद मंगाई ने बताए कि चारो धाम यात्रा के लिए सरकार में बड़ी खुशी थी सब लोगों में बड़ा उत्सा होता है चारो धामों में रास्ते में जो वैपार वैसार वाले लोग हैं उनमें बड़ी प्रसंत्रा होती है लेकिन इस वर्ष करोना वारिस होने के कारण ये जो यात्रा है बादित की जा रही है अच्छा पिस तारीक को ये मनोत्रियों और गंगोत्री के पट खुलने हैं 39 तारीक को श्रीकेदारनाजी के पट खुलेंगे वे अपने समय पर पट खुले जाएंगे जो परंपरा है उसे हम तोड नहीं सकते जो लोग चारो धाम्यात्रा के दर्शन के लिए आएंगे रशोशल दिस्टानिक बना कर चारो धामों के दर्शन कर सकेंगे दहरादून से भारत दियूस 21 के लिए मनोज कुमार की रिपोर्ट तो नहीं होगे क्योंकि हमारे 26 तारीकों यमनोत्री गंगोत्री के पट खुलने हैं 29 तारीकों श्रीकेदानाजी के और 30 तारीकों जयवद्धनाजी के वो तो अपने समय पर ही चारो धामों के पट खूलने की एक जो परंपरा है वो तोड़ने सकते उसमें जो है सोसल डिस्टिंस के साथ साती दूरी बना करके जो लोग आवस्थिक्ता होगी उन लोगों को वहाजाने के लिए कहींगे और फिर जो है चोदर तारीक के बाद पूरा नेनाई लिया जाएगा यात्रा पर जो हमें क्या करना है अठार तारीक को जैसे तेल पिराई जो है मारानी जी करते हैं लाजदवार में नरिन नगर में वो कारी भी होगा और उसके बाद जो हमारे एक चारधाम यात्रा से पहले कुछ लोग यहां पर एक हन्मान चालिसा का भी आविजन करते थे जिसमें सारे लोग बड़ी कि लोग सब रखते थे और बड़े सब बुच्छा से मिले होते थे लेकिन इस वर्स भी हमने रखाया है पर चलो तारीक के बाद ही पता चलेगा कि हो सकता कि नहीं हो सकता मेरी समझ में तो यह आ रहा है कि इस तरह का आविजन करना भीड़वार को एक ठा करना जो है यह तो खत्री से बाहर ने होगा लेकिन फिर भी यात्रा जो है अपनी अनुसार चलेंगे और पूर्वत जो है वहाँ पर जो आवसिता हमारी पुझारी और हमारी जो रावल और हमारी जो एक दो आदिम की जो आवसिता होगी कोई उन्हीं लोग के साथ जो पत्ट पुली झाल झाल